हाँ जी, देखते हैं। अब जो ये वीडियो है, ये वीडियो है कि यूनिट वन का मैंने बता दिया था, यूनिट टू में से किस चैप्टर में से कौन से टॉपिक्स करने हैं और कौन से और ऑप्शन में आने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। और यूनिट टू में बेसिकली एग्जामिनर ने क्या डिजाइन किया, बहुत बच्चे कंफ्यूज है यूनिट टू में, सर ये है क्या, ये तो दे ही नहीं रखा। तो जो आपका sol का सिलेबस अपलोडेड है उसके अंदर प्रॉपर कंटेंट नहीं गिवन है, ठीक है ना। मैं स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहा हूँ du के सिलेबस को, du का सिलेबस में जो चीजें गिवन है। तो सर आइए यूनिट टू की बात करते हैं। यूनिट वन हमने देख लिया था, अब यूनिट टू। सर यूनिट टू में कितने टॉपिक्स हैं और कितने चैप्टर हैं? सबसे महँगा यूनिट है ये, सबसे महँगा मतलब सर पच्चीस नंबर का यूनिट है ये, पच्चीस मार्क्स का, इसलिए मैं कह रहा हूं सबसे महँगा है। अब यूनिट टू आपके टेन ईयर में ऑल्दो मैंने डाला हुआ है कि आपके यूनिट टू में क्या सिलेबस है, सारी चीजें ना मैं पहले से डाल के रखा था कि जिस बच्चे ने टेन ईयर खरीदा है उसको सारी चीजें पता चल जाएगी। यूनिट टू में सबसे बड़ा चैप्टर है फाइनल अकाउंट। यूनिट टू में सबसे बड़ा चैप्टर कौन सा है सर? फाइनल। फाइनल अकाउंट को हम तीन हिस्से में बांट सकते हैं जिसपे क्वेश्चंस पूछा जाएगा। एक पूछा जाएगा प्रोविजन फॉर टैक्स, मैं कल यही रिवीजन में ले लेता हूं प्रोविजन फॉर टैक्स, और कुछ बच्चे ईसॉप भी बोल रहे थे तो मैं उसको अगली क्लास में ले लूं। एक पूछा जाएगा प्रोविजन फॉर टैक्स के ऊपर क्वेश्चन, एक पूछा जाता है सिर्फ और सिर्फ रिजर्व एंड सरप्लस बनाइए और कुछ नहीं बनाना, नोट नंबर टू। और एक पूछा जाएगा जहां पे आपको बैलेंस शीट भी बनाना है and statement profit and loss भी बनाना है, जो कि आप मेनली हम फोकस्ड इस वाले टॉपिक पे होते हैं और करने को यही करते हैं। ये दोनों टॉपिक इसी के अंदर इंक्लूड हो जाता है, अलग से नहीं, लेकिन मैं चाहूंगा कि इन दोनों को थोड़ा सा अलग से भी बता दूं। एक तो ये चैप्टर है और ये चैप्टर हंड्रेड परसेंट मान के चलिए, मैं प्रोबेबिलिटी बोल रहा हूं कि फिफ्टीन मार्क्स का तो आएगा ही आएगा, क्योंकि यूनिट टू जो है पंद्रह नंबर का आपको करना है, पेपर में तो तीस का आएगा ना, क्योंकि पंद्रह नंबर के और में पंद्रह नंबर का भी तो आएगा क्वेश्चन। तो ये आपको करना, पेपर में तीस का आएगा तो पंद्रह नंबर का ये सवाल हो गया। इसके साथ साथ दूसरा है हमारा कैश फ्लो स्टेटमेंट, जो चांसेस बनते हैं कि इसको ही दस नंबर का दिया जाएगा। इसके अंदर तीन एक्टिविटी है बेसिकली।
सर तीन एक्टिविटी कौन कौन सा है? ऑपरेटिंग एक्टिविटी जो हमने कर रखा है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी और फाइनेंसिंग एक्टिविटी। बहुत सारे बच्चे ना इसमें कंफ्यूज होते हैं, सर आपने कराया था डिविडेंड ना जुड़ता है ऑपरेटिंग में, लेकिन मैं देख रहा हूं कि ऑपरेटिंग में तो डिविडेंड जोड़ ही नहीं रखा। तो जो प्रॉफिट लिया है ना, अगर बिफोर टैक्स प्रॉफिट लोगे तो डिविडेंड नहीं जुड़ेगा ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। जो बच्चे पूछ रहे थे जेन्युइन जो डाउट था वो। सर इसके अलावा इस चैप्टर के अंदर हमारा रेशो भी कहा है, ऐसा नहीं कहा कि उन्होंने कि रेशो एनालिसिस हम पूछेंगे, उन्होंने कहा कि रेशो इंक्लूडिंग रेशो। तो रेशो की वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा और वही ट्वेल्थ वाले सारे रेशो है जो आपको समझने हैं, ठीक है। इसके बाद कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो कि है हमारा ए एस ट्वेंटी, ये तो हमने कर लिया है ए एस ट्वेंटी पूरा, और ए एस ट्वेंटी आपने देखा भी होगा, कुछ इतना खास कुछ था नहीं, लेकिन अगर आपने रिवाइज रिवीजन नहीं करा तो भूल जाओगे। और ये इन तीनों को लेके आपका कितने नंबर का चैप्टर बनाएगा, पंद्रह। तो हो गया ना पंद्रह का ये, पंद्रह का तीस, क्वेश्चन नंबर टू आपके एग्जाम में होने वाला है ये। तो ऐसे और में पूछेगा, यानी कैश फ्लो रेशो और A S twenty versus final account का क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन सर कुछ बच्चे अगर ये गलती ना करें, एग्जाम में बड़ा चालाक है, दस नंबर का ये दे देगा, फिर पांच नंबर का ऑपरेटिंग एक्टिविटी इसमें डाल देगा, पंद्रह का कर देगा, और यहाँ पे अगेन पांच नंबर का बोलेगा रिजर्व एंड सरप्लस कर दो, और फिर दस नंबर का ये उठाकर डाल देगा। तो आप पूरा हंड्रेड इस पे नहीं जा सकते। जिन बच्चों ने कुछ नहीं किया वो तो रिस्क लेगा ही लेगा भाई, उनको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ये वाला सेक्शन कर लीजिए, फाइनल अकाउंट कर सकते हैं। आप देखिए, आप हर बच्चे की अपनी कैपेसिटी अलग-अलग है, जिसको जो जल्दी समझ में आ रहा है वो कर सकता है। हाँ, मैं हमेशा बच्चों को बोलूंगा सर ये वाला टॉपिक बिल्कुल अवॉइड मत करना, आधे एक घंटे के अंदर खत्म हो गया था ये टॉपिक क्लास के अंदर, और ऐसा नहीं कि एक भी क्वेश्चन नहीं आया। इसके क्या, इसके अंदर क्या था, बस आपका वेटेड एवरेज इक्विटी शेयर निकालना सीखना था और एक डाइल्यूटेड इक्विटी शेयर निकालना था। इसके अंदर भी सबसे मुश्किल पता है कौन सा था, राइट इशू वाला था, जिसमें बोनस निकालना पड़ता था और कुछ भी नहीं। तो ये वाला करके जाएं जरूर। रेशो ट्वेल्थ वाला है, मैंने क्लास के अंदर नहीं कराया, लेकिन मैं ट्वेल्थ वाली क्लास की जो रेशो के स्टार्टिंग से वीडियो है वो मैं अपलोडेड कर दूंगा मेन मेन फॉर्मूले के समझाने, और मैंने आपके टेन ईयर में जितने क्वेश्चन दिए हुए हैं उसको जरूर करके आए, ठीक है। इसके बाद चलिए कैश फ्लो तो आपको पूरा करना ही है। ये सेक्शन मैंने इसलिए प्रायोरिटी पे बोला कर लोगे क्योंकि कैश फ्लो आपने ट्वेल्थ में किया हुआ है, अगर किया हुआ है तो, और रेशो भी आपने किया हुआ है, और ए एस ट्वेंटी आपको बस थोड़ा सा ध्यान देना है। इसके ऑप्शन में ये है, ये पूरा कर लो तो बेहतर है, क्योंकि ये चैप्टर में मेरे मन की बात पूछो ना तो ये पूरा यूनिट ही वैसे आना तो सारा ही चाहिए।
ये मैं इसलिए बोलता हूं क्योंकि हर एक चैप्टर में बैलेंस शीट पूछ लिया जाएगा। रिकंस्ट्रक्शन में बैलेंस शीट पूछेंगे, आपका फाइनल और आगे जितने भी अमेलगमेशन में बैलेंस शीट पूछ लेते हैं, तो कई जगह पे बैलेंस शीट का डिमांडिंग होता है, तो बैलेंस शीट वाला चैप्टर कर लेना है। सर कितना टाइम लेना है करने के लिए? देखो ए एस ट्वेंटी और रेशियो वन डे में हो जाएगा आपका, ठीक है। कैश फ्लो आपका वन डे में हो जाएगा और आप फाइनल अकाउंट आराम से एक दिन में, अगर आप डेडिकेटली करते हो, टाइम टेकिंग है, हो सकता है एक से डेढ़ दिन लगे, तो इसमें हो जाएगा आपका। ये 25 नंबर का यूनिट है, इससे पहले वाला 15 था। बच्चा अगर दो यूनिट भी कर लेते तो कितने हो जाते हैं, 40। लेकिन सिंपल सी बात है, आपने पहले स्टडी नहीं किया तो 40 में से तो 40 स्कोर नहीं कर पाओगे और 40 वाला ही पास है। तो आपको एक यूनिट और करना होगा, that is unit number 3। अब मैं यूनिट नंबर 3 की बात कर लेता हूं, इतना आसान यूनिट है ना, unit number 3। Sir unit number 3 में क्या क्या है? तीन चैप्टर है बेसिकली, एक वैल्यूएशन ऑफ शेयर और यूनिट नंबर 3 सर 20 नंबर का है, और एक क्या है वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, ट्वेल्थ वाला ही था लगभग लगभग, है ना। और एक क्या है हमारा value added in financial statement, और इसके साथ ना एएस एक है हमारा 17, एएस 17 भी है इसके साथ साथ, ठीक है ना। तो अब 20 नंबर का है तो इस यूनिट से एग्जामिनर सवाल तैयार करेगा 40 नंबर का, और जिसमें से आपको करने होंगे कितने, 20 नंबर का। मैं क्या बोल रहा हूं समझ रहे हो ना? तो अब इसके अंदर से वो क्या करेगा, एक क्वेश्चन ये उठा लेगा 10 नंबर का, ठीक है, और इसमें चिपका देगा एक थ्योरी का क्वेश्चन। एक क्वेश्चन ये उठा लेगा 10 नंबर का और में उसमें चिपका देगा एक थ्योरी का क्वेश्चन। थ्योरी ए एस सेवनटीन से निकाल निकाल के या फिर वैल्यू एडेड स्टेटमेंट से करेगा, या फिर एक छोटा सा सवाल वैल्यू एडेड स्टेटमेंट का दे देगा 5 नंबर का, क्योंकि आपने देखा था वैल्यू एडेड स्टेटमेंट में कोई सवाल ही नहीं था ऐसा जो बनता हो जो आपके बुक से करा था हमने। तो इस तरीके से रहेगा। तो सर मैं इस यूनिट में से ना कोई भी टॉपिक छोड़ने का सलाह नहीं दूंगा। अभी वैल्यूएशन ऑफ गुडविल मैंने यूट्यूब पे भी डाला है और एप्लीकेशन के अंदर भी वन शॉट करके मैं डाल देता हूँ वीडियो को, ठीक है ना। तो आप देखेंगे ना तो ये दोनों चैप्टर मिलके ये पूरी यूनिट को 4 से 5 घंटे में खत्म कर सकते हैं। तो मैं ये यूनिट 2 को थोड़ा स्किप कर दो आप, पहले यूनिट ये कर लो 5 घंटे में, ताकि आपका डेज तो बचेगा। यहाँ पे देखो ज्यादा दिन लगना है आपका, ठीक है, डेज बचेगा। हाँ, आप यूनिट 2 में से भी आप चूज ही हो सकते हो, स्पेसिफिक टॉपिक उठा सकते हो। सर कौन सा?
एएस ट्वेंटी उठा लिया और कैश फ्लो स्टेटमेंट उठा लिया, ये जल्दी कर लोगे आप, ठीक है, समझ रहे हो ना, ये जल्दी करोगे। फाइनल अकाउंट को साइड में और ये कर लेना है। तो यूनिट नंबर वन कर लिया, टू कर लिया, थ्री कर लिया। अगर ये तीनों आप करके जाते हो और जिस प्रोबेबिलिटी पे हम काम कर रहे हैं, अगर ऐसा ही पेपर आया तो पंद्रह, पच्चीस, चालीस और बीस, साठ नंबर का पेपर स्कोर हो जाता है। और एक यूनिट पांच कर लेंगे सर। यूनिट पांच क्या है, पूरा थ्योरी का पेपर आने वाला है उसमें से, ठीक है, जिसको मैं अभी करवाऊंगा तो आप देखोगे उसे छोड़ना नहीं है आपने। तो कितने हो गए, पच्चीस, चालीस, अस्सी हो गए। और रिकंस्ट्रक्शन आपको अच्छे से पता है कितना आसान है, वो कर लोगे। तो आपके पास जो भी टाइम है ना, अगर इससे अच्छे से यूटिलाइज किया जाए तो डेफिनेटली आप अच्छे से स्कोर कर पाओगे। सारी वीडियो को आप जैसे भी देखिए, अच्छे से पहले रजिस्टर पे लिख लीजिए हमें क्या-क्या टॉपिक्स करने हैं। अगर आप सिर्फ टेन ईयर को उठाओगे ना, और टेन ईयर का मैं अगली बार इस टेन ईयर को थोड़ा पतला कर दूंगा क्योंकि एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं पीडीएफ बना के डाल दूंगा एप्लीकेशन पे। तो टेन ईयर को देखोगे ना तो बस फिर बंद कर दोगे, फिर देखोगे फिर बंद कर दोगे, फिर सोचोगे अगली बार दे देंगे पेपर। अगली बार का कोई मतलब नहीं है सर, बहुत कम सिलेबस है अगर आप प्लानिंग करो तो। अब आप देख लो यूनिट वन में जो मैंने चैप्टर कराया दो दिन में खत्म किया, तीन घंटे के अंदर खत्म किया। और यूनिट ये वाला यूनिट मैं ऑलरेडी डाल चुका हूं, चार घंटे का ये है, चार से पांच घंटे मान लो। तो मान के चलते हैं पहले यूनिट में आपने प्रैक्टिस कर कुरा के समझने में दस घंटे लग गए, दस घंटे में आपके पंद्रह और बीस पैंतीस नंबर आ रहे हैं। पांचवा यूनिट बीस नंबर का है, उसके अंदर आप पांच घंटे मान लो याद वाद करके, तो कितने हो गए, दस घंटे और पंद्रह, यानी एक दिन से कम में आप चालीस से पैंतालीस स्कोर कर सकते हो। लेकिन आपका दिमाग एक्टिव होना चाहिए, सारे सोशल मीडिया बंद होने चाहिए, आपका फोकस होना चाहिए, टारगेट एक ही होना चाहिए कि आपको एग्जाम में ये पेपर पास करना है, तभी कर पाओगे, ठीक है। तो ये था मेरा थोड़ा सा। अब अगली में मैं यूनिट फोर और यूनिट फाइव, क्योंकि मैं उतना ही काम दे रहा हूं जितना आप कर पाओ। मैं कल वाली क्लास में यूनिट फोर और यूनिट फाइव का इसी तरीके से एनालिसिस और क्या करने वाला हूं। तो इसके अंदर अगर मैं चैप्टर की बात करूं तो ऐसा हो सकता है valuation of shares versus valuation of goodwill के क्वेश्चन आ सकता है। पांच पांच नंबर के क्या थ्योरी चिपकाएंगे वो उनकी मर्जी है। कुछ बच्चे कह रहे थे सर थ्योरी के भी बारे में बता दो, तो डेफिनेटली मैं थ्योरी के सारे क्वेश्चंस लिख के और मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी भी वैल्यू मिलती है, आपको बेनिफिट होता है, तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और जो एप्लीकेशन वाले बच्चे हैं स्ट्रिक्टली वो ना बिल्कुल अंधकार में खोए रहते हैं कि भैया कहाँ है प्लान, कहाँ है नहीं है, पूछते रहते हैं। तो वो स्पेशली मैं हर बार कहता हूँ वो जरूर देखें, कंटेंट में सबसे पहले तो आपको दिया जाता है, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर, नेक्स्ट वीडियो के अंदर।